बाहर की बात नहीं, हिये की, भीतर की आँख की दृष्टि की बात चल रही है, चेतना की बात चल रही है। वह चेतना, वह संवेदना, वह नैतिकता आज सब सब विलीन हो गई। क्यों? मैं सब जानता हूं ना। एक बेटे को भी आप समझाने जाओ तो बेटा पहले यही कहता है, हाँ पिताजी मैं जानता हूँ, मैं कर लूंगा, मैं देख लूंगा। समझा के देख लेना पंद्रह बीस साल के किसी युवा को, बालक को, आपको यही उत्तर में, मैं तो जानता हूं, मैं कर लूंगा, मैं देख लूंगा। क्यों भूल कर रहे हैं? क्यों भूल कर रहे हैं? जानते हैं तो मानो भी, और जिससे जिससे जान नहीं पा रहे हैं उसको भी जानने का प्रयास करो। क्या क्या समझा और क्या क्या नहीं समझा, इसका भी तो विवेक विचार करना होगा। क्योंकि क्योंकि ये जीवन था, जीवन एक जैसे फिल्म की तरह हमने माना था, तो जीवन जीने के लिए, फिल्म बनाने के लिए कुछ स्क्रिप्ट भी तो चाहिए पड़ेगी। आचार्यों ने दे दी, तीर्थंकरों ने हमें पाती दे दी, लिख के भेज दिया, बेटा ऐसा ऐसा कर। ज्ञान, सम्यक ज्ञान वही है जो तत्क्षण तुम्हारे लिए आचरण में लाने के लिए बोध के साथ बोधि को देने का कार्य करे, वो ही ज्ञान है। तो उस ज्ञान को, सम्यक ज्ञान को प्राप्त कर। भगवान ने, तीर्थंकर ने, आचार्यों ने कहा, हमने कहा मुझे पता है, I know, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, मुझे क्यों बताया जा रहा है रात्रि भोजन नहीं करना, पानी छान के पीना, भगवान की पूजा करना, गुरुओं को आहार दान देना, ये सब कुछ मैं जानता हूं। नहीं जानते माँ? कोई भी कहने आता है हम उससे ये कहते हैं तो जानता हूं। कई सारे जीव, कई सारे जीव आते हैं, पंडित जी कहते महाराज जी दुखी हूं, परेशान हूं, कुछ मंत्र दे दो, कुछ कर दो। मैं कहता हूं महामंत्र जैसा कोई मंत्र नहीं, तू महामंत्र को पढ़। I know महाराज, मुझे पता है, मैं जानता हूं, वो तो मैं रोज दस फेरता हूं। क्या हुआ, क्या हुआ? हमें कुछ भी उत्तर मिलता है, हमने एक रट के रखा है, मैं तो जानता हूं, मैं तो जानता हूं क्या करना है। ये मेरा जानने का भ्रम, ये मेरे ज्ञान का भ्रम ही मुझे अज्ञानी बना रहा है। जिस दिन मेरे भीतर निर्णय होगा कि अज्ञान सत्य है और उस अज्ञान से मैं भरा पड़ा हूं, उस दिन पक्का मान लेना तुम ज्ञानी बनने का पुरुषार्थ कर पाओगे, अन्यथा नहीं कर सकते। वही वही जिनवाणी को जिनवाणी मानते हुए श्रद्धा से उठाकर पढ़ सकता है, पढ़ने के बाद जीवन में उतार सकता है, जिसके भीतर ये चेतना दौड़ रही है, ये दृष्टि दौड़ रही है कि हाँ मैं अभी अज्ञानी हूं। अज्ञानी नहीं होते, अज्ञानी नहीं होते, अज्ञानी नहीं होते तो शायद पंचम काल में नहीं आए होते। ये प्रमाण पत्र है कि हम पंचम काल में आए हैं। मतलब मतलब कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं अज्ञान का अंधकार मेरे भीतर था, अज्ञान का अंधकार मेरे भीतर था। और जैसे अंधकार में उल्लू को, चमगादड़ को दिखता है, ऐसे ही हमें भी भ्रम हुआ है कि हमें भी दिख रहा है। पर अज्ञान अंधकार है। अभी ज्ञान के, अभी आपने वह ज्ञान चक्षु को खोला ही नहीं है। उस ज्ञान चक्षु को खोलने के लिए जो ज्ञान के साधन हैं, ये जिनवाणी, ये शास्त्र, ये जिन वचन, इनको हमें, इनको हमें समझना होगा, इनको हमें प्राप्त करना होगा। क्योंकि आज सोम प्रभ स्वामी हमें समझाने वाले हैं कि जिनवाणी क्या होती है, कैसी होती है। हमने मात्र कागजों के पन्नों में, शब्दों में लिखे हुए इस जिनवाणी को तो कई बार माँ अर्घ्य चढ़ाए कि नहीं, कई बार आरती भी की, पर उतने से काम बनेगा? जानते हो आप लोग? वही तो मैंने कहा, I know, मैं जानता हूं, सब जानते हैं हम महाराज, आप क्या बताओगे? आप जो कहो हम पहले से ही जानते हैं। आप वहां शुरू करो वाक्य, उसके पहले ही हम, क्यों दिलीप भाई, हम तो सब जानते हैं महाराज जी, आप क्या जनाओगे? आप जो जो कहना है हमें ये तक पता रहता है मेम साहब को कि आज महाराज के आहार कहाँ होने वाले हैं। हाँ, कहीं भी भटक जाए राम जी महाराज, पर तुरंत पीछे से चला, मैंने कहा था ना, वो तो, तो ही जाना ही था, सब पता है हमें। खाली गया चौका, मुझे पता ही था तुम्हारे यहाँ तो जाना ही नहीं था महाराज को। गजब की सिस्टम है, हम सब जानते, सब जानते, सब जानते हैं। कल्याण क्यों नहीं हो पा रहा है? यह जो हमारी ज्ञानी की अज्ञानी दशा है ना, आंख होने पर भी अंधे बन के घूम रहे हैं। सब जानते, सब जानते। मुझे तो आश्चर्य लगता है, महाराज को पता नहीं महाराज कहाँ जाने वाले हैं, पर बाहर खड़ने वाली भीड़ को पता है, मुझे तो पता ही था। कितना बड़ा भ्रम है मैं साहब, कितना बड़ा भ्रम है। मेरे पास ज्ञान है, मैं जानता हूं, I know. ये निकाल लो दिमाग से, दिमाग से निकाल लो, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं। आज जो कुछ भी किया जा रहा है मात्र ये दिखाने के लिए कि मैं जानता हूं। जानते क्या है देवाकीर्ति जी, क्या जानते हैं? कुछ नहीं जानते, बस इतना ही जानते हैं कि हम जानते, मैं जानता हूं। क्या जानते? नहीं पता, कुछ नहीं जानते। परम सत्य, परम सत्य जीवन का यही है। कह दिया स्वाध्याय कर, थोड़ा सा ग्रंथ पढ़, मैं तो जानता हूं ना। जीव पुद्गल धर्म अधर्म आकाश काल, ये छह द्रव्य होते हैं, ये सात तत्व होते हैं, इसका ऐसा होता है, ये मैं जानता हूं। ये तुम्हारी जानकारी है, ये तुम्हारी जानकारी है, ये तुम्हारा ज्ञान नहीं है। अगर सम्यक ज्ञान होता, सम्यक ज्ञान होता तो कब के छोड़ के घर को भाग जाते।
पर अभी अभी जानते नहीं हैं, मात्र भ्रम है कि हम जानते हैं, हम जानते हैं। क्या जानते हैं, क्या जानते हैं, क्या जानते हैं? कितनी कितनी बड़ी आश्चर्य की बात है। जो कर रहा है उसे कुछ पता ही नहीं है क्या होने वाला है, पर सबको दुनिया को पता है। मुझे तो पता ही था, ऐसा ही होना था। जब तक परिचय नहीं था, जब तक जानते नहीं थे, तब तक मिलने का जो आनंद होता है वह मिलने में, बोलो ना प्रोफेसर जी, ऐसा नहीं था ना? यही आनंद था, मिलना है, मिलना है, मिलना है। माँ कहीं भी जाओ, को बहुत दिनों से माँ से नहीं मिले, बात नहीं हुई, अब रोज ही बात होती है, वीडियो ही कॉल पे होती है, देख ही लेते तो अब क्या बचे। क्यों संवेदनाएं नष्ट हो गई, क्यों भावना और क्यों आनंद जीवन का नष्ट हो गया है? हमें सब कुछ पहले से ही जानने लग गए, अब आनंद किस बात का? जिस माँ को बोध नहीं है मेरे गर्भ में कौन आने वाला है, वह रोज सोचती है पता नहीं बेटा है कि बेटी है। वह आनंद लेती है कि संतान होने वाली, संतान होने वाली है। आज पहले ही पता चल जाता है कि कौन है, क्या है, कैसा है। अब पहले से रोने लग जाओ। जानने का, जान, पहले से जानने का, आधा आधा अधूरे ज्ञान का कभी आनंद नहीं आ सकता। जो समय पे जानने का आनंद होता है, सही जानने का आनंद होता है, वह पहले से जानने का आनंद नहीं होता। फिर भी हम कहते आए नो महाराज, हम जानते हैं सब, कहाँ बता रहे इतनी सारी बातें। हम जानते जिनवाणी क्या होती है, हम रोज उठाते हैं, पकड़ते हैं, बारगे चढ़ाते हैं, दो चार लाइन पढ़ भी लेते हैं और पुनः अलमारी में ठोस देते हैं, रख देते हैं। क्या करें, क्या करे, क्या करे? हम ज्ञान के साधनों की, ज्ञान के साधनों की ऐसी ऐसी साधना कर रहे हैं जिसके कारण से ज्ञानावरणी दर्शनावरणी कर्म का आश्रय बंद हो रहा है, भूल रहे हैं। क्यों नहीं हो रहा है ज्ञान? क्यों नहीं हो रहा है ज्ञान? शास्त्रों से होने वाला नहीं था। शास्त्र मात्र मात्र हमारे लिए नेत्र थे, चक्षु से दिखाने वाले थे। देखना तो मुझे चेतना से था, देखना तो मुझे अपनी चेतना से था। अब चेतना ही सो गई है, चेतना ही खो गई है। ये आंखें बाहर की करेगी क्या? पर ये आंखें भी जरूरी है, चेतना भी जरूरी है, ये जिनवाणी भी जरूरी है और भीतर का ज्ञान भी जरूरी है। दोनों जब मिलेंगे तब कुछ काम होगा। पर क्या करे, क्या करे, हम आंख होकर भी, आंख होकर भी देख नहीं पा रहे, ज्ञान होकर भी जान नहीं पा रहे और विवेक होकर भी मान नहीं पा रहे। मानना तो पड़ेगा, मानना तो पड़ेगा। आज मानो कि कल मानो, जब तक मानोगे नहीं तब तक भगवान बनने वाले नहीं हो।
नहीं हो भगवान बनने के लिए सत्य को जानने के काम नहीं होगा, सत्य को मानना होगा। और माँ मैं तो कहता हूँ मात्र मानने से भी काम नहीं होगा, मानने के साथ जीवन में उतारना भी होगा। सच्चा सम्यक ज्ञान तो यही होता है। शब्दों को रट लेना निर्मल जी ज्ञान नहीं है, ज्ञान नहीं है। जो आचरण में आया है, धर्म के आचरण में, नैतिकता में, चेतना में आया है, वास्तव में वही ज्ञान है। वही बताने वाला ये, ये शास्त्र, ये जिनवाणी हमारे लिए साधन थी। पर कितना सम्मान, कितनी श्रद्धा इन कागजों पे हमने की। श्रद्धा का मतलब ये नहीं है कि अर्घ्य चढ़ा लेना। बहुत सारे तो ऐसे विवेकवान होते जिनवाणी पे जाके अर्घ्य चढ़ा के आते हैं। हाँ, हमने तो देखा भगवान ऐसे बैठे, भगवान के हाथ ही पे पुंज चढ़ा के आते, भगवान चढ़ा लो, ले खा लो। भाई कर क्या रहे हम? विवेक, विवेक तो जागृत करो थोड़ा सा। ये कब तक, कब तक दिखाते रहेंगे भ्रम हमारा कि मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, मैं आंख वाला हूं। अभी भ्रम मिटाना पड़ेगा। कभी तो निर्णय करो मैं अज्ञानी हूं। जो अज्ञानी अपने आप को मानता है वो ही जीवन में ज्ञानी बन सकता है। मैं तो कहता हूं उसी दिन से वो ज्ञानी है जब वो अपने आप को अज्ञानी मानता है। जितने ज्ञानी, जितने ज्ञानी आज तक संसार में हुए, उन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं ज्ञानी हूं, मैं बहुत जानता हूं, I know, मैं पहले से ही जानता था, ऐसे ही होना है। नहीं जान सकते। क्यों भ्रम में पड़े हो? क्यों, क्यों भ्रम में पड़े हो? भ्रम में, भ्रम से काम होने वाला नहीं है। भ्रम से काम होने वाला नहीं है। एक व्यक्ति था, समझना कैसी इंसानों की, व्यक्तियों की, मनुष्यों की टेंडेंसी होती है, हर कार्यों में, हर कार्यों में मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, और नहीं भी जानते हैं तो ये जताना चाहते हैं कि हम सब जानते हैं, मात्र ईर्ष्या के पीछे। एक व्यक्ति था, बहुत देर तक रोड पर प्रयास कर रहा था, घर में उसके पास जो बैल था उसको घर के अंदर घुसाना था। सीधी सी बात थी, वो तो तिर्यंच था, जानवर था, भले ही तिर्यंच जानवर था, मनुष्य नहीं था, पर वह जानवर भी चाल दिवालियों में सड़ना नहीं चाहता। इंसान भले ही चाहे, इंसान भले ही अपने चाल दिवाली में जीवन गुजारना चाहे, पर वह तिर्यंच जानवर बैल भी नहीं चाहता था कि मैं किसी घर में घुस जाऊं। पर आधा पुरुषार्थ कर रहा था वह व्यक्ति उस बैल को धक्का देकर अंदर करने का। उस अकेले से तो, अकेले से तो काम नहीं हुआ। पास में से रोड पे से जाने वाले कुछ लोग उसे मिले, और जैसे रोड से जाने वाले कुछ लोग उसे मिले, उन लोगों से वह हाथ जोड़ के कहता है, ये बैल बहुत बड़ा है, थोड़ी सी आपकी मदद चाहिए, इसको घर के अंदर करना है।
लोगों ने कहा इतनी अच्छी तुम्हारी ये जगह है, यहाँ तो ये बैल गाय सब बंधे हैं, तो एक ही बैल को अंदर क्यों ले जा रहे हैं? वो कहते नहीं कुछ काम है, उसे कुछ काम है। अब वो लोग भी सोच रहे थे अपन को क्या करना है, वो मदद मांग रहा है, अंदर करना है, अंदर कर लेते। तो चार पांच लोगों ने मिलकर धक्का लगाकर, थोड़े से दिमाग लगाकर बैल को घर के अंदर कर ले। जैसे घर के अंदर वो घुस गया, वो व्यक्ति पुनः उस बैल को पहले मंजिल पर ले जाने का प्रयास करने लगा, सीढ़ी चढ़ाने लगे। अब तो वे लोग समझ में नहीं आए, वो पूछने लगे भाई ये क्या कर रहे तुम, बैल को ऊपर ले जा रहे? कहते हाँ थोड़ा सा कुछ काम है, थोड़ा सा कुछ काम है, बैल को ऊपर ले जाना है, आपने इतनी मदद कर ली भाई साहब, थोड़ा सा पिघल गए वे भी। कह रहे ठीक है, आप उनको क्या करना है, उसका बैल, उसका घर, उसकी मंजिल, जैसा कहे अपन तो मदद कर रहे हैं, अच्छी बात है। उन्होंने पुनः मदद करके एन के प्रकार से उस बैल को पहले मंजिल तक पहुंचवा दिया। पर उसे चैन कहाँ पड़ रही थी। वो कहता है भाई साहब, भाई साहब, प्लीज़ प्लीज़ भाई साहब, और थोड़ी सी मदद कर लो, और थोड़ी सी मदद कर लो, आपने इतनी मेहनत कर ली, इतनी मेहनत कर ली, इतनी मुझे मेरी मदद कर ली, इस बैल को बाथरूम तक ले जाओ। वो जो मदद कर रहे थे वे भी समझ में नहीं पा रहे थे कर क्या चाहता है, करना क्या चाहता है। उसने कहा नहीं कुछ काम है, उसे बाथरूम के अंदर करना है बस। धक्का लगा के, धक्का लगा के सबने जैसे तैसे छोटे से बाथरूम में उस बैल को घुसा दिया। जैसे ही बैल को उसने अंदर घुसा दिया, उस जिसका वो बैल था उसने जेब से पिस्तौल निकाली और तीन गोली मारकर बैल को। अब इनके तो होश ही उड़ गए। कहते हमसे मदद मांगी, बैल को ऊपर तक ले आए, ये क्या पागलपन है, बैल को मारना ही था तो नीचे ही मार देते ना, ये ऊपर तो इतनी मेहनत करवाई, बाथरूम ले गए और वहां मार दी। कहता है उसके पीछे कुछ कारण है। वे जिन्होंने मदद की थी वे कहते अब तो हम जानना चाहते, अभी तो हमने कुछ नहीं पूछा, पर अब तो हम जानना ही चाहते हैं ये ये नाटक क्या किया आपने। वह कहता है कुछ नहीं, मेरा एक मित्र आज आने वाला है, इसलिए मैंने ऐसा किया। मैं मित्र का, बैल का, बाथरूम का, मारने का, ये कोई तारतम्य समझ में ही नहीं आ रहा। वो कहता है आज उसका भोजन मेरे घर में है, तो भोजन से और बैल के मारने से क्या लेना देना। वे सब आश्चर्यचकित होकर पूछने लगे। वो कहता है वो हमारा जो दोस्त है ना, बहुत ज्ञानी है, बहुत ज्ञानी, बहुत ज्ञानी है। मैं उसे कुछ भी कभी भी कुछ कहता हूं ना तो सौरभ वो वही कहता है, I know, मैं जानता हूं।
कोई अनहोनी भी बात हो, मैं उससे कह दूं ऐसा ऐसा हुआ, वो कभी कहता ही नहीं अच्छा ऐसा हुआ, ऐसा कहते नहीं, वो, वो तो मैं जानता ही हूँ। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं ना मेम साहब, वो तो पता ही है महाराज कहाँ जाने वाले थे, नहीं जाने वाले थे, पहले से जानते। वो कहता है मैं, मैं सुन सुन के, सुन सुन के, सुन सुन के थक चुका हूँ, मैं कभी कोई भी बात करूँ उस मित्र से, वो यही कहता है मैं जानता हूँ, आई नो, आई नो, मैं थक गया हूँ सुन सुन के। तो फिर भी हमें भाई साहब ये बात समझ में नहीं आई कि उस दोस्त का भोजन का और बैल मारने का और वो भी बाथरूम में लाके क्या संबंध। फिर वो भोजन करने आएगा ना आज, तो भोजन करने आएगा तो बैल से क्या लेना देना, उसको मारने से क्या। कहते हैं आप समझे नहीं। वो कहते हैं हाँ सही बात है, मैं हम समझे नहीं इसलिए तो पूछ रहे हैं, समझते तो काय को पूछते, हम भी कहते तुम्हारे दोस्त जैसे आई नो, मैं जानता हूँ। कहा बताओ तो सही बात क्या है। कुछ नहीं, जैसे ही वो भोजन करेगा, भोजन के बाद हाथ पांव धोने के लिए आएगा और जैसे ही वे मरा हुआ खड़ा बैल देखेगा, वो आश्चर्यचकित होकर बाहर आके करेगा, अरे तेरे बाथरूम में बैल मरा खड़ा है। फिर मैं भी कॉलर खड़ी करके कहूंगा आई नो, मैं जानता हूं वो मरा खड़ा है। क्या हुआ, क्या हुआ? जैसे दूसरे को मैं ज्ञानी हूं बताने के लिए, मैं जानता हूं ये बताने के लिए उस मूर्ख ने एक जीव को मार दिया, एक जीव को मार दिया तो सबके कह रहे होते कैसे बैल को मार दिया। आज तक हमने कितनों को मार दिया, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, ये दिखाने के लिए। भले ही द्रव्य प्राण किसी के नहीं लिए, भले ही द्रव्य प्राण किसी के नहीं लिए, कितनी भाव हिंसा निर्मल जी आज तक की, आई नो, मैं जानता हूं। भ्रम को मिटाओ, भ्रम को मिटाओ, भ्रम को मिटाओ, कष्ट हटाओ। जानता हूं, जानता हूं, जानता हूं, तो यहां बैठा क्यों है? अभी जानता नहीं है, अभी ज्ञान नहीं है, ये मात्र अज्ञान की परिणति है। ज्ञान वही है जो विवेक के साथ हो। हमें ये समझा दे, हमें ये बता दे क्या करने योग्य है, क्या करने योग्य नहीं है, ये बताने वाला सच्चा ज्ञान होता है और यही सच्ची जिनवाणी होती है। जाओ ज्ञानियों, अज्ञानी ज्ञानियों, समय हो गया है, जानते ही हो वैसे ही आप सब, फिर भी जना रहे। करेंगे कल पुनः समय पर समय की चर्चा, क्योंकि समय पे किया गया काम समय को दिलाता है। बोली भगवान महावीर स्वामी की।